हेलो नमस्कार, मैं विकास तिवारी स्वागत करता हूं आपका हमारे चैनल UP Exam Crazer में। दोस्तों, उत्तर प्रदेश ग्रामीण परिवेश से जुड़ी हुई श्रृंखला का यह सोलहवां वीडियो है। पिछले के पंद्रह वीडियो चैनल पर प्लेलिस्ट के माध्यम से अरेंज कर दिए गए हैं। साथियों, उन वीडियोज़ को आप देख लीजिए, तब इस वीडियो को कंटिन्यू करें, आपको काफ़ी फ़ायदा होगा। और दोस्तों, अगर आपको उत्तर प्रदेश से रिलेटेड करंट अफेयर को डाउनलोड करना है, ebook को डाउनलोड करना है, तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं इस वीडियो कंटेंट को। दोस्तों, ये सारा का सारा टॉपिक हम जो परसों वीडियो आई थी उसमें डिस्कस किए हैं, आप इन सभी को देख लीजिएगा और तब इस वीडियो को शुरू करें। तो आज की वीडियो को पर बढ़ने से पहले मैं एक छोटा सा कन्फेशन करना चाहूँगा। छोटी सी गलती हुई थी उस वाले वीडियो में। ये गलती क्या थी कि इस जगह पे हमने लघु किसान लिख दिया था, इस जगह पे हमने सीमांत किसान लिख दिया था, ठीक है। ये इधर हो गया था और ये वाला इधर हो गया था। इस वीडियो में जो लिखा है ये सही है। मतलब सीमांत किसान किसे कहते हैं? जिनके पास एक हेक्टेयर से कम भूमि होती है। लघु किसान किसे कहते हैं? जिनके पास एक से दो हेक्टेयर के मध्य भूमि होती है, ठीक ना, ये। और बृहद किसान, बृहद किसान बिल्कुल सही है, ये एकदम सही था, ठीक ना। तो आज के वीडियो पे, आज के कंटेंट पे हम चलते हैं। पहला आ, ये आर्थिक नियोजन, जो हमारी पंचवर्षीय योजनाएं हैं उसको आज वाले और जो परसों का वीडियो आएगा इन दोनों में हम लोग ख़त्म कर रहे होंगे, ठीक ना। तो आर्थिक नियोजन क्या होता है? संसाधनों की उचित उपयोग के लिए सरकार नियोजन करती है। जैसे आप ही से कहा जाए कि आपके पास भी हमने दस हज़ार रुपये दे दिए, ठीक ना, अब इसका बेहतर यूज करना है आपको, तो आप क्या करेंगे? एक प्लान बनाएंगे कि हमको ये करना है, इस दस हज़ार में इतना खर्च, इतना पोर्शन यहाँ पे खर्चा करेंगे, ये ऐसे खर्चा करेंगे, ये चीज़ लाएंगे, ठीक ना, ऐसे ऐसे आप सोच लेंगे। तो ये जो आप सोचने की प्रक्रिया है यही को प्लानिंग बोलेंगे, ठीक ना। तो सरकार जब प्लानिंग करती है तो एक साल या छः महीने के लिए नहीं करती, वो पाँच सालों के लिए कर रही है, मिनिमम पाँच सालों के लिए, ठीक ना। तो इसी को बोलते हैं आर्थिक नियोजन, ठीक ना। अगला पॉइंट हमारा, भारत में नियोजन का इतिहास योजना आयोग से भी पुराना है। योजना आयोग से काहे तुलना कर रहे हो भैया? योजना आयोग ही जो है आर्थिक नियोजन का काम कर रही होती थी, ठीक ना, इसी वजह से यहाँ योजना आयोग से कंपेयर करें। अब ये क्यों कह रहे हैं कि इससे भी पुराना है, इसका कोई प्रूफ है? हाँ है। भारत में सर्वप्रथम उन्नीस सौ चौंतीस में, उन्नीस सौ चौंतीस जब भारत आज़ाद नहीं हुआ था, उन्नीस सौ चौंतीस में एम विश्वेश्वरैया की एक पुस्तक थी, उसका नाम था प्लान्ड इकोनॉमी फॉर इंडिया, ठीक है। उसी में नियोजन की संकल्पना, उसी में प्लानिंग की कॉन्सेप्ट को प्रस्तुत किया गया था, ठीक ना। 1945 में, चौवालीस पैंतालीस में आठ प्रमुख उद्योगपतियों द्वारा, ये आठ प्रमुख उद्योगपति कहाँ के थे? ये बम्बई के थे। इन्हीं के द्वारा एक प्लान पेश किया गया था। क्या था प्लान? देश की अर्थव्यवस्था को बढ़ाने का प्लान था। इसी प्लान को कहा गया बॉम्बे प्लान, ठीक ना।
1950 में क्या हुआ? 1950 में एक जयप्रकाश नारायण थे, जयप्रकाश नारायण, इन्होंने एक प्लान को प्रस्तुत किया, उसका नाम रखा सर्वोदय प्लान। सर्वोदय प्लान का मतलब सभी का उत्थान हो सके, एक ऐसा प्लान प्रस्तुत किया गया। तो जो सभी का उत्थान करने वाला, मतलब एक देश स्तर पे, देश व्यापी स्तर पे जो उत्थान होगा वही आर्थिक नियोजन देश के दृष्टि से कहा जाएगा, ठीक ना। तो ये सब 1950 माने उसके पहले ही हो रहा है, इस योजना आयोग के निर्माण के पहले ही सब ये प्रूफ, ये प्रूफ दे दिया हमने आपको, ये दे दिया, ये दे दिया, सब प्रूफ हैं उसके, ठीक ना। केसी नियोगी ने सोवियत संघ से नियोजन की व्यवस्था को भारत में लागू करवाया था। केसी नियोगी कौन थे भैया? ये एक समझ लीजिए कि आर्थिक अर्थशास्त्री थे। इन्होंने जब भारत आज़ाद हुआ था तो ये रूस की यात्रा पे, रूस की यात्रा पे दौरा पे गए थे। वहाँ पे उन्होंने देखा कि एक मतलब अर्थव्यवस्था को कैसे लोगों को अच्छे से बेहतर आर्थिक विकास हो सके उनका, इसके लिए वहाँ पे उन्होंने देखा कि आर्थिक नियोजन नाम की भी कोई चीज़ होती है। तो वही चीज़ जब वहाँ से आए इंडिया तो उन्होंने इस व्यवस्था को भारत में भी लागू कराया, ठीक ना। इस नियोजन को उन्होंने समवर्ती सूची में जगह दिया, ठीक ना। आगे पॉइंट, केसी नियोगी ने, इनका पूरा नाम क्षितिज चंद्र नियोगी था, ठीक ना। केसी नियोगी के सिफारिश पर 15 मार्च 1950 को योजना आयोग का स्थापना किया गया, ठीक ना। कब हुआ था? 15 मार्च 1950। This is important. योजना आयोग एक गैर संवैधानिक संस्था है। गैर संवैधानिक मतलब जिसका उल्लेख संविधान में कहीं भी नहीं हुआ हो, गैर संवैधानिक संस्था कहलाती है, ठीक ना। योजना आयोग ने 13 अगस्त 2014, ये अभी जो 2014 सात आठ साल पहले बीता है, इस तक मतलब 13 अगस्त 2014 तक अपनी सेवाएं दी तथा 1 जनवरी 2015 को योजना आयोग के स्थान पर नई संस्था, क्या नाम था उसका, नीति आयोग का निर्माण किया गया। समझ रहे होंगे आप। योजना आयोग का मुख्य काम पंचवर्षीय योजना का मसौदा तैयार करना होता है। अब इसके बारे में एक दो चीज़ें और जान लीजिए। योजना आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? जो उस समय का पीएम होगा, प्रधानमंत्री होगा, वो होता है, ठीक ना। इसके उपाध्यक्ष नियुक्त किए जाते हैं, बनाए जाते हैं, वो करंट अफेयर का विषय है। तो ये चीज़ हो गया। आगे देखते हैं राष्ट्रीय विकास परिषद। देखिए जो योजना आयोग था वो मतलब बहुत ही कम लोगों की संस्था थी। जितने भी लोग होते थे बहुत अच्छे बड़े-बड़े पोस्ट के लोग होते थे, लेकिन बहुत कम लोग होते थे उस संस्था में। तो वो लोग समझ लो कि योजना बना देते थे। इनफैक्ट पहली योजना योजना आयोग द्वारा ही बना के पास कर दी गई थी।
तब उन्नीस सौ इक्यावन में उस पास कर दी गई थी। तो उन्नीस सौ बावन तक डेढ़ साल बीत गया योजना के लागू होते हुए, लेकिन उन लोगों को लगा कि यार जिस हिसाब से विकास को आंके थे कि उतना हो जाना चाहिए, आकलन किए थे उस हिसाब से हो नहीं रहा है। तो सब लोग सोचे कि गलती कहाँ हुई है, तो ये सोचे कि भैया हम लोग जैसे यहाँ दिल्ली में बैठ के तो योजना बना दिए हैं, एक अरुणाचल प्रदेश से केरल का कोई गांव है वहाँ पे किस तरीके का विकास चाहिए हमको तो उतना नहीं पता है। तो एक काम करते हैं, कुछ ऐसी संस्था बनाते हैं जो लोकल लोगों को भी शामिल हो, उस संस्था में सदस्य हों वो। तो एक संस्था बनाया गया राष्ट्रीय विकास परिषद। ये जो है योजना आयोग के सभी सदस्य, ठीक है, अध्यक्ष, सभी सदस्य जो हैं वो उसमें होंगे, साथ ही साथ सभी राज्यों के सीएम भी होंगे, ठीक ना। सभी राज्यों के जितना उस समय राज्य थे सारे के सारे राज्यों के सीएम भी उसमें उपस्थित होंगे, ठीक ना। यह पंचवर्षीय योजनाओं का अनुमोदन करना करता था, माने फाइनल मुहर कौन लगाता था, ये इसका अगर जो है छः अगस्त उन्नीस सौ बावन में जिसका निर्माण हुआ था, ठीक ना। योजना आयोग तथा राष्ट्रीय विकास परिषद दोनों का चर्चा संविधान में नहीं है, माने इसका और जो पीछे पंद्रह मार्च उन्नीस सौ पचास योजना आयोग का जिक्र संविधान में कहीं नहीं है। अतः यह संस्थाएं गैर संवैधानिक संस्थाएं हैं, ठीक ना, क्योंकि इन दोनों का निर्माण संविधान के निर्माण के बाद हुआ है, इसी वजह से इन दोनों को संविधानेतर संस्था भी कहा जा सकता है, ठीक है ना। आगे पॉइंट चलते हैं हम लोग। आर्थिक नियोजन का प्रमुख उद्देश्य, देखिए ये अगर आप पढ़ना चाहें इसमें ऑप्शंस में विकल्प में आएगा, मान लीजिए आपके एग्जाम में आता है तो ये बहुत ही सरल टॉपिक है, मान लीजिए आप ऐसे ही देख बता सकते हैं इसको कौन सा हो सकता है, माने आप प्लानिंग क्यों करते हैं ये सारा का सारा आपका पॉजिटिवनेस को दिखाएगा, ठीक ना। हम इसे पढ़ देते हैं, कठिन नहीं है बिल्कुल भी। देखिए आर्थिक विकास को बढ़ावा देता है, आर्थिक नियोजन करने से आपको पैसा बचेगा, ठीक ना, समय की बचत होगी तो आपका आर्थिक विकास होगा, सामाजिक न्याय मिलेगा, ठीक ना, पूर्ण रोजगार के लगभग मैक्सिमम लोगों तक रोजगार पहुंचेगा, गरीबी निर्माण एवं रोजगार अवसरों का सृजन होगा आर्थिक नियोजन के चलते, ठीक ना, आत्मनिर्भरता की प्राप्ति होगी, निवेश एवं पूंजी निर्माण बनेगा आप में, फिर सम, समान आय वितरण, ये आय है, ठीक है ना, आय, आधुनिकीकरण को बढ़ावा मिलेगा, मानव संसाधन का विकास होगा, ठीक ना, निजीकरण, उदारीकरण और वैश्वीकरण में गरीबों की सुरक्षा होगी, ठीक है ना। जो गरीब हैं वो जब ये लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन होगा, ये उस दौड़ में पीछे रह जाएंगे। तो इसका इन इन लोगों का भी ध्यान रखने का किसी का है ना, किसी का कर्तव्य होता है, तो वो आर्थिक नियोजन के जरिए पूरा किया जा सकता है। तीव्र आर्थिक विकास एवं समावेशी विकास होगा, ठीक ना, और धारणीय विकास भी साथ ही होता रहेगा। फिर आगे देखते हैं पहली पंचवर्षीय योजना जो कि उन्नीस सौ इक्यावन से छप्पन तक चली थी। अब ये पूछा जाता है कि ये किस मॉडल पे आधारित थी, तो आंसर हो जाता है हमारा Harrod Domar model, Harrod Domar model, ठीक ना, हैराल्ड डोमर मॉडल पहली पंचवर्षीय योजना यही पे आधारित थी।
इसका मुख्य उद्देश्य था कृषि उत्पादन को बढ़ावा देना। देखिए, जब भारत आज़ाद हुआ था तो उस समय लोगों में उतना ज़्यादा स्किल नहीं थी, तो और जो ये कृषि वाला सेक्टर होता है हमारा, ये बहुत ज़्यादा स्किल की मांग नहीं करता है। आप लगे रहेंगे, प्रकृति आपको उत्पादन करके देती रहेगी, ठीक ना। इस वजह से कृषि उत्पादन को बढ़ावा देना हमारे पास समझ लो जो एक और एकमात्र चॉइस थी कि इसी पे हम लोग ध्यान दें, ठीक ना। इस योजना में कृषि उत्पादन अपने लक्ष्य से दो गुना बढ़ गया था। कृषि उत्पादन जो था, जितना लक्ष्य हम लोग सोचे थे कि दस कुंटल होगा या सौ कुंटल जो सोचे थे, तो वो अगले साल बढ़ के एक ही साल में बढ़ के दो सौ क्विंटल निकला था। समझ लीजिए, जितना सोचे थे उतना से दो गुना मिला था। प्रथम पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत भाखड़ा नंगल डैम बना था, दामोदर घाटी परियोजना को और हीराकुंड परियोजना को बनाया गया था। अब ये क्यों बनाया गया भैया? कृषि को आप आधार बनाए हैं, कृषि को बढ़ावा दे रहे हैं, तो आप सिंचाई पे ध्यान देंगे ना, तो सिंचाई ध्यान देने के लिए ये सब डैम वैम बनाए जाते हैं, ठीक ना। ये अच्छा पॉइंट है, आसान पॉइंट है। इस योजना में कृषि क्षेत्र के विकास को सर्वोच्च प्राथमिकता दी गई थी। कृषि क्षेत्र को विकास देने के लिए सर्वोच्च प्राथमिकता, ये हम बता ही चुके हैं। आगे बढ़ते हैं। देश के विभाजन तथा उन्नीस सौ अड़तालीस, उन्नीस सौ अड़तालीस में एक युद्ध भी हुआ था, पाकिस्तान से हुआ था, जो कि पाकिस्तान हारा था, ठीक ना। 1948 के युद्ध से उत्पन्न असंतुलन को दूर करना इस पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य था, ठीक ना। ये समझाने की कोई बात नहीं, बस ये इसमें है कि 1948 में भी पाकिस्तान से एक युद्ध हुआ था जिसमें पाकिस्तान हारा था। न्यूनतम समय में खाद्यान्न में आत्मनिर्भरता की प्राप्ति करना था, जो कि हुई भी थी, ठीक ना। लघु एवं कुटीर उद्योग उद्योगों, ये उद्योगों है, ठीक है ना, का पुनरुद्धार करना और औद्योगिकीकरण हेतु वांछित पृष्ठभूमि तैयार करना। देखिए, हम लोगों को आगे चल के बड़े-बड़े करना, यही कृषि में ही नहीं खेलना था, हमको बड़े-बड़े जैसे उद्योगों को भी बढ़ावा देना था। इन सब के लिए पृष्ठभूमि तैयार की गई थी। कौन से वाले पंचवर्षीय योजना में? पहले वाले में, ठीक ना। यही चीज़ है, ये वाला पॉइंट बोला है। योजना के अंतिम दो वर्ष में अच्छे उत्पादन के कारण योजना सफल रही थी। अगला पॉइंट देखते हैं, अगली वाली पंचवर्षीय योजना, द्वितीय पंचवर्षीय योजना, जो कि चली थी 1956 से 1961 तक। यह योजना पीसी महालनोबिस के मॉडल पर आधारित थी। पहली वाली किस पे थी? हेराल्ड डोमर मॉडल पे, ठीक ना। इसका, इसका प्रमुख उद्देश्य जो था भारतीय उद्योगों को स्थापित करना। पहला वाला कृषि पे था, दूसरा वाला भारतीय उद्योगों पे।
भारी उद्योग की स्थापना के लिए विदेशों से अत्यधिक ऋण लेना पड़ा, जिस कारण से इस योजना को असफल माना जाता है। मतलब एकदम से असफल नहीं थी, लेकिन कहा जा सकता है पहले वाले के तुलना में असफल थी। भारत के बड़े बड़े स्टील प्लांट इसी योजना की देन है, इसी योजना में लगे थे। बड़े बड़े प्लांट जैसे सबसे मतलब ये द्वितीय पंचवर्षीय योजना में कौन कौन सा लगा था हम बताएं तो ऐसे याद करो, बी आर डी, बर्थडे का जो शॉर्टकट में लोग बी आर डी नहीं बोल देते हैं, तो बी से हो जाएगा भिलाई, बोकारो मत कहिएगा, बोकारो तीसरे में आया था। आर से हो जाएगा राउरकेला और तीसरा हो जाएगा डी से दुर्गापुरा, दुर्गापुर, ठीक है। अब भिलाई है आपका कहाँ पे? छत्तीसगढ़ में, ठीक है ना। राउरकेला उड़ीसा में, दुर्गापुरा पश्चिम बंगाल में। अब ये भिलाई किसके सहायता से लगा था? भिलाई किसके सहायता से लगा था? यूएसएसआर, उस समय का यूएसएसआर, आज का रसिया, ठीक ना। और ये राउरकेला किसके सहायता से? जर्मनी के, ठीक ना। और ये दुर्गापुरा ब्रिटेन के सहायता से। आगे पॉइंट पे देखते हैं, आगे पॉइंट पे चलते हैं, जारी है उसी को अगला पॉइंट है। योजना के प्रमुख उद्देश्य क्या क्या थे? आधारभूत और भारी उद्योगों पर विशेष जोर देकर के प्रौद्योगिकीकरण को बढ़ावा देना था। अगला पॉइंट है, रोजगार अवसरों में बड़े पैमाने पर प्रसार करना था। जो रोजगार थे उनके जो अवसर हैं उनको अच्छे तरीके से देना, एकदम हाशिए पे खड़े लोगों को भी इस आर्थिक विकास में समायोजित करना था, ठीक। आय और धन की असमानता में कमी करना। जो आय और धन की असमानता थी, मतलब कुछ लोगों के पास बहुत ज़्यादा धन है, कुछ लोगों के पास धन ही नहीं है, ये असमानता में कमी करना, माने जो खाई है अमीर और गरीब के बीच में उसको कम करना। आर्थिक शक्ति का अधिक समान वितरण करना, वही चीज़ है। तीसरी पंचवर्षीय योजना पे आते हैं जो कि 1961 से उन्नीस तक चली थी। अब तक 15 साल बीत चुके हैं। उन्नीस सौ इकसठ इक्यावन से छप्पन थी, छप्पन से इकसठ थी, इकसठ से छाछठ, पंद्रह साल बीत चुके हैं। इस योजना का उद्देश्य कृषि तथा उद्योग दोनों को बढ़ावा देना था। देखिए उस समय के प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू जी को लग गया था कि हमको भैया एक एक पहलू पे ध्यान देके देश का विकास नहीं कर पाएंगे, हमको विकास करना है तो दोनों सेक्टर को बराबर तवज्जो देना पड़ेगा। तो यही चीज़ कहा जा रहा है। यही योजना अब तक की सबसे असफल योजना रही है। सबसे असफल माने अब तक की 2012 तक योजना आयोग था, मतलब 2012 तक योजनाएं लागू की गई थी, तब तक की बातें की जा रही हैं कि ये तीसरी अर्थव्यवस्था, तीसरी पंचवर्षीय योजना थी, ये बेचारी थी समझ लो। यह योजना भारतीय अर्थव्यवस्था को आत्मनिर्भर तथा स्वतंत्र बनाने के लक्ष्य के साथ प्रारंभ हुई थी। सब कोई ऐसा ही, सारी अर्थव्यवस्थाएं ऐसी ही हुई थी प्रारंभ।
भारत मतलब खाद्यान्नों की क्षेत्र में आत्मनिर्भरता हासिल करना तथा उद्योगों और निर्यात की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए कृषि उत्पादन को बढ़ाना इसका उद्देश्य था। इसमें कोई समझाने वाली बात नहीं है, आगे बढ़ते हैं। जारी पॉइंट है वही का। बुनियादी उद्योगों जैसे इस्पात, रसायन, ईंधन, बिजली क्षेत्र में विस्तार तथा मशीन निर्माण की क्षमता स्थापित करना, ताकि आने वाले भविष्य के 10 साल के भीतर ही हम अपने संसाधनों का औद्योगिकीकरण की ज़रूरतों को पूरा कर सकें। माने ये जब तीसरी पंचवर्षीय योजना का स्थापना किया गया था, इसको लागू किया गया था, तो हम लोगों का दिमाग में 10 साल आगे की चीज़ें चल रही थी कि 10 साल आगे हमारा जो विकास होगा उसमें ज़रूरतें क्या-क्या होंगी, जो भी ज़रूरतें होंगी वो हम बाहर से ना इंपोर्ट करें, अपने ही देश में उसको बनाएं, उसको निर्मित करें, ठीक है ना, ये था। फिर अगला पॉइंट है देश की मानवीय शक्ति का पूर्ण उपयोग तथा रोजगार अवसरों में वृद्धि करना इसका प्रमुख उद्देश्य था। ये सारी योजनाओं का यही उद्देश्य था। अब देखिए ये तीसरी पंचवर्षीय योजना बेचारी कैसे रह गई, माने ये इतना असफल कैसे रह गई। उन्नीस सौ बासठ में चीन से युद्ध हुआ था, उन्नीस सौ बासठ में चीन से युद्ध हुआ और भारत की समझ लीजिए हिस्ट्री में एक काला चैप्टर जुड़ गया कि भारत को हार मिली, ठीक ना। अगला पॉइंट है 1965 में पाकिस्तान से युद्ध हुआ। हाँ, साथ ही जो जब ये हार हुई तो नेहरू जी डिप्रेशन में चले गए, क्योंकि उन्होंने, उनका मानना ये था कि हिंदू चीनी भाई भाई, लेकिन चीनियों ने तो समझ लो पीठ में खंजर भोंका था, इस वजह से वो डिप्रेशन में चले गए, उनकी मृत्यु हो गई। साथ ही 1965 में पाकिस्तान से भी युद्ध हुआ था, पाकिस्तान से युद्ध हुआ, पाकिस्तान तो हारा था, भारत इसमें जीता था। किसी युद्ध मतलब ये किसी नहीं, इसमें इसी है, इसी युद्ध में तत्कालीन प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री जी ने जय जवान जय किसान का नारा दिया था। ये पूछा जा सकता है कि जय जवान जय किसान नारा कौन सी पंचवर्षीय योजना के तहत दिया गया था, तो आप बताएंगे तीसरे। कौन से युद्ध के तहत दिया गया था, तो आप बोलेंगे भारत पाक युद्ध 1965 में, ठीक ना। उन्नीस सौ छियासठ में ही भीषण अकाल भी पड़ा था। मतलब समझ लीजिए कि मानव निर्मित आपदा हो चाहे प्राकृतिक आपदा हो, सब यही बेचारी पे गिर रहे हैं तीसरी पंचवर्षीय योजना पे। आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों हमने कल से ही एक सीरीज स्टार्ट किया है, मतलब इसी वीडियो में रहेगी, जिसका आज का ये टॉपिक है संविधान के प्रमुख भाग। संविधान जैसे एक बुक है, समझ लीजिए संविधान अगर एक बुक है तो उस बुक में कुछ चैप्टर दिए हुए हैं, उन चैप्टर को संविधान की भाषा में भाग बोलते हैं, ठीक ना, भाग। तो वही भाग सभी तो नहीं इंपॉर्टेंट है, लेकिन जो जो इंपॉर्टेंट हम यहाँ पे देखेंगे। भाग एक बोलता है संघ एवं उसके राज्य क्षेत्र, माने भारत का संघ जो है, भारत एक संघ होगा और उसके कितने कितने राज्य क्षेत्र, उसका एरिया, ये सब के बारे में बात करता है। भाग दो ये इस जो ये संघ है, राज्य क्षेत्र है, उसमें कौन कौन लोग रहेंगे, कौन कौन नागरिक होंगे, उसके बारे में बात करता है, मत, मतलब नागरिकता की बात करता है। तीसरा है मूल अधिकार। मूल अधिकार माने ये जो नागरिक हैं यहाँ के, इनके क्या क्या अधिकार होंगे, ठीक ना, उसको बोल रहे हैं मूल अधिकार, जिसको तीन में रखा गया है। चार में है राज्य के नीति निर्देशक तत्व, माने जो ये सरकार है, संघ है, इसका भी कोई ना कोई कर्तव्य होता है। पहले तो अधिकार इन लोगों बच्चों को मतलब नागरिकों को दे दिए हैं, अब इनका भी तो कोनो कर्तव्य होगा कि ये दें, तो हाँ, तो उसी को बोलते हैं D P S P, D P S P बोलते हैं, ठीक ना। अब देखिए, अब राज्य ने दे दिया अपनी तरफ से, कर्तव्य था राज्य का, समझ कर्तव्य नहीं, ये समझ लो कि ये वादा किए हैं नागरिकों के प्रति। अब जब ये हो गया तो ऐसे ही जब फोर ए जोड़ा गया, बाद में जोड़ा गया है, तो ये क्या कहता है कि नागरिकों के कुछ कर्तव्य होते हैं। हमने आपको अधिकार दिया है तो आपका, आपके तरफ से भी कुछ उत्तरदायित्व तो होता है, आपका दायित्व तो बनता है, आपका कर्तव्य होता है कि सरकार के प्रति, देश के प्रति आप भी उपस्थित हों। तो कहाँ कहा गया है? भाग चार ए में, मौलिक कर्तव्य। भाग पाँच का मतलब संघ माने यूनियन, ठीक ना। अभी यूनियन के अंतर्गत राष्ट्रपति होगा, प्रधानमंत्री होगा, कैबिनेट हो, मतलब जो सेंट्रल लेवल पे कैबिनेट होगा, लोकसभा होगा, राज्यसभा होगा, सुप्रीम कोर्ट होगा, कैग होगा, ये सब संघ में आएगा। फिर राज्य हो जाएगा, राज्य माने जो स्टेट्स होते हैं, अट्ठाईस राज्य हैं वर्तमान में, ये सब चीज़ें भाग छः में आएगा। भाग सात, भाग सात अभी समाप्त कर दिया गया है। भाग आठ जो है ये यूनियन टेरिटरी को बताता है, यूटी। भाग आठ वर्तमान में आठ ठे यूटी भी हैं, ऐसे भी याद कर लो कि भाग आठ यूटी को बताता है, वर्तमान में आठ ठे यूनियन टेरिटरी भी हैं। भाग नौ का पंचायत बताता है। भाग नौ ए और नौ बी ये बाद में जोड़े गए हैं। भाग नौ ए नगर पालिका को बताता है, भाग नौ बी सहकारी समितियों को बताता है। भाग ग्यारह, देखिए हमने दस को छोड़ दिया, यहाँ पे कोई इंपॉर्टेंट नहीं था। भाग ग्यारह क्या बताता है, जो संघ और राज्य माने जो पांचवें चैप्टर के और छठे चैप्टर के अंतर्गत दोनों हैं, उनके बीच में संबंध को बताता है। कौन सा भाग? ग्यारह। पाँच और छः को जोड़ोगे तो क्या आएगा? ग्यारह आएगा। तो वही चीज़ संबंध भी बताता है। भाग तेरह, बारह और तेरह नहीं इंपॉर्टेंट है। भाग चौदह है संघ और राज्यों के अधीन सेवाएं कौन कौन सी, जैसे फॉर एग्जांपल यूपीएससी होता है, स्टेट पीएससी होती है, ये सारी सेवाएं कौन से भाग में आती है? भाग चौदह में आती है। आगे बढ़ते हैं, बस इतना और बचा है। भाग पंद्रह, भाग पंद्रह इलेक्शन कमीशन आता है, निर्वाचन आयोग। भाग सत्रह राजभाषा आता है। भाग सत्रह राजभाषा, इसको याद करने का एक ट्रिक देख लीजिए। राजभाषा हमारा है हिंदी, हिंदी के बारे में अगर कोई उल्टा सीधा बोल रहा है तो समझ लीजिए उसके जीवन पर खतरा है। खतरा का मतलब ऐसे याद कर लीजिए, खतरा से सत्रह याद कर लीजिए। राजभाषा हिंदी, हिंदी के बारे में कोई कुछ उल्टा सीधा बोले तो उसके जीवन पर खतरा, खतरा से सत्रह, ठीक ना। अट्ठारह है आपातकालीन उपबंध जो जर्मनी से लिए गए हैं, और उन्नीस नहीं पढ़ने था। बीस संविधान संशोधन जो कि दक्षिण अफ्रीका से लिए गए हैं। भाग इक्कीस है अस्थायी संक्रमण कालीन तथा विशेष उपबंध। ये भाग इक्कीस जो है, जैसे आपने धारा तीन सौ सत्तर जम्मू कश्मीर वाला हटा दिया गया जो कि अब तक वो सुना है ना, वो सब ये भाग इक्कीस में आते थे। वर्तमान में धारा तीन सौ इकहत्तर है जो कि जम्मू कश्मीर और नागालैंड से संबंधित है, ये अभी भी इसमें है, ठीक ना, धारा इक्कीस में। तो ये था दोस्तों आज का टॉपिक, आशा करते हैं आपको समझ में आया होगा। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, जिसका टॉपिक होगा प्रश्नों की श्रृंखला भाग सिक्स। और दोस्तों जो गलती थी हमने पहले में ही सुधार दिया था, और माफ़ करिए दोस्तों वो गलती अनजाने में हो गई है, हम अगर समझे होते तो उसी समय कर दिए होते। तो धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में।